हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पे और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ तीन अनोखे Hairstyle, वो भी बस दो bobbypin के यूज़ से। यानी कि मैं बस दो bobbypin का यूज़ करके अपने Hairstyle बनाऊँगी और मैं कुछ भी क्लचर्स वगैरह, रबर बैंड कुछ भी नहीं यूज़ करूँगी। तो जिन लोगों के पास बहुत कम Hair एसेसरीज़ रहते हैं वो लोग ये Hairstyle को बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो जो मैं पहला Hairstyle आप लोगों के साथ शेयर करूँगी उसके लिए आपको ऐसे साइड पार्टीशन कर लेना है और फिर अपने बालों को अच्छी तरह से सेट कर लेना है कंघी की हेल्प से। देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ। और फिर अपने बालों को आगे की तरफ से हल्का हल्का बाल लेकर के इसको पीछे की तरफ मोड़ते जाना है। आपको चोटी वगैरह कुछ नहीं बनाना है, बस सिंपली देखिए अपने फिंगर की हेल्प से हल्का हल्का बाल आगे में से लीजिए और उसको पीछे की तरफ मोड़ते जाइए। और देखिए कितना ज़्यादा सिंपल ये Hairstyle है। ये longhair शॉर्ट hair दोनों पे अच्छा लगेगा। तो बस ऐसे आपको कर लेना है अपने बालों को और फिर अपना bobbypin लगा लेना है। तो यहाँ पे मैं दो bobbypin अच्छे से सिक्योर कर लूँगी ताकि मेरे बाल जो हैं वो बिल्कुल भी खुले नहीं। और ये देखिए कितना प्यारा सा एक क्यूट सा Hairstyle निकल के आ गया है। आप इसको जीन्स पे भी, कुर्ती पे भी, साड़ी पे भी, किसी भी आउटफिट पे आप इस Hairstyle को कर सकते हो। सच में बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखें। और longhair पे तो ये और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे शॉर्ट hair पे भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा। और ये देखिए कितना अच्छा Hairstyle है। अब जो मैं सेकंड Hairstyle आप लोगों के साथ शेयर करूँगी उसके लिए आपको सेंटर पार्टीशन कर लेना है, यानी कि आपको बीच मांग कर लेना है। ये Hairstyle मैं आपको खास करके जो कुर्ती वगैरह होता है उस पर मैं आपको रिकमेंड करूँगी। उस पर Hairstyle सच में बहुत ही ज़्यादा निखर करके आता है। तो आपको सिंपली ऐसे अपने सेंटर पार्टीशन कर लेना है और वो फ्रंट से हल्का सा बाल को निकाल लेना है और फिर हमें इसको क्या करना है कि चोटी बनाना है। तो आपको ऐसे आगे बाल मत लाइएगा, ऐसे पीछे ही बाल रख के और उसको चोटी बनाइएगा। जो फर्स्ट टाइम करेंगे उनको थोड़ा सा दिक्कत आ सकता है, थोड़ा सा वो कंफ्यूज हो जाएंगे कि कैसे करना है, लेकिन आप जैसे सिंपली चोटी करते हो वैसे आपको बस ऊपर हाथ रख के और इसको ऊपर की तरफ ही चोटी करते हुए लेकर के जाना है। तो देखिए इस तरह से हम चोटी कर लेंगे। एंड अब आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, बस एक bobbypin लेना है और इसको सिक्योर कर लेना है। तो यहाँ पे बहुत ही हल्का बाल है तो इसलिए एक bobbypin काफ़ी होगा इसको सिक्योर करने के लिए। वैसे साड़ी पर भी ये Hairstyle बहुत अच्छा लगेगा। आप ऐसे Hairstyle करके और अपने मांग में अगर अच्छे से आप सिंदूर कर लेंगे तो जो नई दुल्हन रहती है वो लोग बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगेगी देखने में एंड बहुत ही क्यूट लगेंगी। तो देखिए इस तरह से सेकंड तरफ का भी हम लोग चोटी बना लेंगे और इसको भी हम सिंपली एक bobbypin से सिक्योर कर लेंगे। एंड ये देखिए हमारा Hairstyle तैयार हो गया है, वो भी बस दो मिनट में और बस दो bobbypin को यूज़ करके। एंड ये जो चोटी है इस पे चाहे तो आप जो वाइट बीड्स जो आता है उसको भी आप लगा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगेगा। अब हम चलते हैं अपनी थर्ड Hairstyle की तरफ। तो थर्ड Hairstyle में भी आपको सेंटर पार्टीशन ही रखना है, यानी कि बीच मांग ही करके रखना है। एंड सिंपली आपके जो कान के पास जो बाल हैं वो आप हल्का सा निकाल लें और फिर उसको इस तरह से चोटी बनाना शुरू कर दें। ये खास करके लंबे बालों में जो है बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा, जिसके जितने लंबे बाल रहेंगे उतना ही ज़्यादा ये निखर के आएगा। मीडियम बाल में भी काफ़ी सुंदर लगेगा ये। तो देखिए इस तरह से हमें बस सिंपली चोटी बना लेना है एंड उसको पीछे की तरफ आप ले जाइए और बस एक bobby pin के यूज़ से हम इसको सिक्योर कर लेंगे। तो काफ़ी हल्का बाल है तो एक bobby pin काफ़ी होगा इसको सिक्योर करने के लिए। एंड अब हम दूसरी तरफ के भी बाल को लेकर के इसी तरह से चोटी बना लेंगे। ये भी जो Hairstyle है वो हमारे किसी भी आउटफिट पे बहुत अच्छा सुंदर लगेगा। तो ये देखिए दूसरा भी हमने बना करके दूसरी तरफ का भी और उसको भी हम लोग bobby pin से सिक्योर कर लेंगे। एंड ये देखिए हमारा Hairstyle तैयार है। आप चाहें तो इसमें भी अपना जो वो है वाइट बीड्स जो आता है उसको आप लगा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। और आप देखिए तीनों Hairstyle कितना आसानी से बन गया, वो भी बस दो bobby pin की हेल्प से। और अगर आपको शॉर्ट Hair के लिए Hairstyle चाहिए तो मैं ऊपर आई बटन में वीडियो डाल दी हूँ, जा कर के चेक कर लीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।